बच्चों, इस क्वेश्चन में 75 percent of a zero order reaction completes in four hours तो 87.5 परसेंट जो है वो सेम रिएक्शन का कितने घंटे में कंप्लीट होगा? आपको दिया है T seventy five percent is four hours हमें मालूम है कि टाइम में और रेट कांस्टेंट में इस तरह का रिलेशनशिप होता है for a zero order reaction तो हम लिख लें T seventy five percent is equal to two point three zero three upon K log A initial upon A final है ना? सेवेंटी फाइव परसेंट कंप्लीट होने के बाद जो है वो कितना रहा आपका रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन तो कितना रह जाएगा? ट्वेंटी फाइव परसेंट है ना? मान लीजिए इनिशियली सौ था तो अभी कितना रह जाएगा? सेवेंटी फाइव परसेंट कंप्लीट होने के बाद ट्वेंटी फाइव रिएक्टेंट रह जाएगा। तो हम लिख दें यहाँ पे क्या क्या लिखोगे? हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव तो क्या आ जाएगा? फोर ठीक है? लॉग फोर कहाँ से आया? हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव यहाँ हंड्रेड लिखा initial concentration upon final concentration तो आ गया लॉग फोर लॉग फोर को क्या हम इस तरह से लिख सकते हैं? Two raise to the power two और two raise to the power two को ऐसे लिख सकते हैं? टू लॉग टू है ना? तो ये आ गया आपका टी सेवेंटी फाइव परसेंट अब T eighty seven point five percent निकालते हैं टाइम सेम वैसे ही अगर initial percentage initial concentration hundred थी तो eighty seven point five percent complete होने के बाद कितनी रह गई? ट्वेल्व पॉइंट फाइव तो इसमें डिवाइड करोगे तो क्या आएगा? Eight log eight log eight को क्या हम टू की पावर थ्री इस तरह से लिख सकते हैं? तो आपको पता है जब टू की पावर थ्री होती है तो लॉग के आगे आ जाती है पावर थ्री लॉग टू अब हम इनको, इनका रेशियो निकालते हैं दोनों का, सब कुछ कट जाएगा, सिर्फ़ ये बचेगा T eighty seven point five percent upon T seventy five percent is equal to three by two तो थ्री आपको पता है T seventy five percent four hours आपको दिया है तो आप उससे मल्टीप्लाई कर दो, है ना, ये दूसरी दूसरी साइड जाएगा ना तो सिक्स आवर्स आपका आंसर आ जाएगा। ए ऑप्शन जो है वो दैट इज़ करेक्ट.